नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो आज की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है कि हिमाचल प्रदेश में जो है एक दिन में जो है चार सौ चौंसठ नए कोरोना पॉजिटिव मरीज आए हैं और छः कोरोना संक्रमितों की मौत हुई है। तो कहाँ के संक्रमितों की मौत हुई है और कहाँ से ये केस आए हैं, इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बन रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को जो है शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपकी छः संक्रमितों की मौत, सत्ताईस शिक्षकों समेत चार सौ चौंसठ पॉजिटिव मामले जो हैं आए हैं। तो हिमाचल प्रदेश में छः और कोरोना संक्रमितों की मौत हो गई है। टांडा में चंबा जिले के पुखरी ब्लॉक की सुंगल निवासी बत्तीस वर्षीय कोरोना संक्रमित महिला ने दम तोड़ दिया। मंडी शहर के एक कारोबारी की कोरोना से मौत हो गई है। इस बुजुर्ग को सुबह तबीयत बिगड़ने पर जो है मंडी जोनल अस्पताल लाया गया, लेकिन जोनल अस्पताल में पहुंचने से पहले ही दम तोड़ दिया। मृतक के कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट पॉजिटिव निकली है। नेर चौक मेडिकल कॉलेज में कांगड़ा निवासी कोरोना संक्रमित की भी मौत हो गई। ऊना मुख्यालय से सटे बड़ोलिया खुर्द में तिरसठ वर्षीय संक्रमित बुजुर्ग की मौत हो गई। आईजीएमसी शिमला में चौपाल क्षेत्र के संक्रमित महिला की मौत हो गई है। लाहौल स्पीति में बाईस वर्षीय कोरोना संक्रमित युवती की मौत हो गई। वहीं प्रदेश में जो है शुक्रवार को कोरोना के जो है चार सौ चौंसठ नए मामले आए हैं, जिसमें मंडी में एक सौ इकतीस, किन्नौर में छियालीस, शिमला में अठहत्तर, कांगड़ा में सत्ताईस, बिलासपुर में बीस, ऊना में इकतीस, सिरमौर उन्नीस, सोलन पंद्रह, कुल्लू तिरसठ, लाहौल स्पीति आठ, हमीरपुर ग्यारह और चंबा में पंद्रह नए मामले आए हैं। इसके साथ ही प्रदेश में कोरोना संक्रमितों का कुल आंकड़ा जो है चौबीस हज़ार दो सौ उनतालीस पहुंच गया है। तीन हज़ार आठ सौ इकतालीस सक्रिय मामले हैं और बीस हज़ार सोलह जो है मरीज ठीक हो गए हैं। तीन सौ उनासठ कोरोना संक्रमितों की मौत हो चुकी है। रामपुर उपमंडल में जो है कोट अठारह और कोटखाई क्षेत्र में बारह लोग पॉजिटिव पाए गए हैं। कोरोना पॉजिटिव मामले आने के बाद प्रशासन ने सहकारी बैंक, रामपुर जल शक्ति विभाग दफ्तर और राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक स्कूल मझेवठी को जो है आगामी आदेश तक सील कर दिया है। मामले की पुष्टि करते हुए एसडीएम रामपुर ने बताया कि प्रशासन ने दो स्कूल और सहकारी बैंक को आगामी आदेश तक बंद कर दिया है। मंडी जिले में छब्बीस शिक्षकों, तीन चिकित्सकों समेत जो है एक सौ इकतीस नए मामले आए हैं। वरिष्ठ माध्यमिक स्कूल सेरी करसोग के आठ शिक्षकों के कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट पर पॉजिटिव आई है। इसकी पुष्टि सीएमओ मंडी डॉक्टर देवेंद्र शर्मा ने की है। शिमला के मशोबरा स्थित प्राइमरी स्कूल की एक शिक्षिका भी कोरोना पॉजिटिव आई है।
इसके बाद स्कूल को जो है सोमवार तक बंद कर दिया गया है। वहीं संक्रमित अध्यापिका के संपर्क में आए शिक्षक व अन्य को होम आइसोलेट होने की जो है स्कूल निर्देश स्कूल प्रबंधन की ओर से जारी कर दिए गए हैं। स्कूल प्रमुख अनीता ने इसकी पुष्टि की है। उधर सांस लेने में दिक्कत के चलते शिक्षा मंत्री गोविंद, शिक्षा मंत्री होगा यहाँ गोविंद सिंह ठाकुर आईजीएमसी शिमला में भर्ती हुए हैं। मंत्री की बीते उनतीस अक्टूबर को कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट जो है पॉजिटिव आई थी। तो दोस्तों, ये थी अभी की आज की ताज़ा खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। चार सौ चौंसठ नए मामले और छः संक्रमितों की हिमाचल प्रदेश में एक दिन में मौत हुई है। तो अभी तक आपने वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।